हेलो फ्रेंड्स, Adarsh Rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से अंडा भुर्जी। इसके लिए हमने यहाँ पे लिए हैं दो चम्मच के लगभग सरसों का तेल। तेल गरम होने के बाद हम इसमें ऐड किए हैं आधा छोटा चम्मच जीरा और उसके बाद हम इसमें ऐड किए हैं बारीक कटी हुई हरा मिर्च और पाँच सात लहसुन की कलियों को हमने कूट लिए हैं। इसको हल्का ब्राउन होने तक भूनेंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई प्याज। हमने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट लिए हैं और इसको ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का इसको सोटेज करना है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। हमने यहाँ पे एक टमाटर को बारीक काट लिए हैं और इसको प्याज के साथ ही हल्का सा इसको भी भूनना है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक। हमने यहाँ पे चार अंडे को बनाना है, उसके हिसाब से हमने यहाँ पे नमक ऐड किए हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे थोड़ा सा चिकन मसाला ऐड किए हैं। हम यहाँ पे ज़्यादा मसाला का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बिल्कुल कम मसाले में बहुत ही टेस्टी हमारा अंडा भुर्जी बनकर रेडी होगा। अब हमने अंडे को तोड़ लेना है। हम यहाँ पे एक एक करके सारे अंडे को तोड़ लेंगे। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा अंडे को कर सकते हैं, जितना आपको आवश्यकता है उसके हिसाब से आप अंडे को ले सकते हैं। और इसको बढ़िया से प्याज और टमाटर के साथ अच्छा से मिला लेंगे और इसे लगातार चलाते हुए हमें बढ़िया से पाँच से सात मिनट तक मीडियम फ्लेम पर इसे भूनना है, जिससे ये बढ़िया से एकदम खिला खिला बनेगा हमारा अंडा भुर्जी और बहुत ही टेस्टी बनेगा। देखिए इसको हल्का ही ब्राउन करना है हमें, थोड़ा सा कलर चेंज होने के बाद हमारा अंडा भुर्जी बनकर रेडी हो जाएगा। देखिए हल्का इसमें कलर ब्राउन आ गया है। अब हमारा अंडा भुर्जी बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे हरा धनिया, इसे स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है और इसको अच्छा से मिला लेंगे। उसके बाद हम इसे करेंगे सर्व। देखिए कितना बढ़िया खिला खिला हमारा अंडा भुर्जी बनकर रेडी हुआ है और बहुत ही जल्दी बन जाता है ये। अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर।